हेलो दोस्तो स्वागत आप सभी का हमारे उनलाइन चैनल अरध्या अरेयस एकडमी में दोस्तो राजस्तान में आयो जीत राजस्तान पटवारी भरती परिक्षा 2021 के नवीन तम पार्थे करम के अनुसार मोडल पेपर की टेस्सरीज शुरू की गई थी जिसमें अपने दोस्त पटवारी मोडल पेपर 2021 के नाम से वहां फोल्डर बनावा है तो आप वहां जाके पिछले मोडल पेपरो का टेस्ट है वो अवस्य दें और अरध्यारे सेकडमी के यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और अपने पिजाकार शिकर अर्दचंद्राकार जसलमेर मयूराकार करोली बक्ताकार तो दोस्तों इसमें कौन से युगम सही सुमेलित है अपने को कूटबासा में बताना है नीचे चार उप्शन दिये गए हैं तो यहां पे देखो एक तो सिकर का अर्दचंद्राकार सिकर जिले की जो आकरती है वो अर्दचंद्राकार जैसी है और कैरोली की है दोस्तों बतकाकार ठीक है यहां पे दोस्तों देखो इसमें बाकी और दे रखा है जोधपूर एनियमित बुजाकार और जैसलमेर मयूराकार यह दोस्तों अपने को यहां पे क्या दे रखा है गलत दे रखा ह जैसलमेर है वो दोस्तो साथ जिसाओं वाले एनियमित बहुबुज के समान जैसलमेर के आकरती है और यहां पर जो जोधपुर दे रखा है जोधपुर के आकरती है वो औस्टेलिया माधिप के समान है तो इसका रहाइट आंसर क्या हो जाएगा एक और तीन इसका बिलकुल सही उतर हो जाएगा कौन सा युक में सही नहीं है तो यहां पर देखो एक में प्राचिन अन्चल है दूसरा में आधुनिक जिला या जिले है मतस्य प्रदेश के अंतरगत दोस्तों आप सभी को पता है कि अलवर भरतपुर आते हैं जांगल प्रदेश के अंदर बिकानेर आता है और सीवी जन्दपद में दोस्तों चितोडगड आता है और यहां पे दोस्तों कबड़ी दिया गया है कबड़ी जालोर धीक है दोस्तों यहां पे ही है यह गलत दे रखा है जो शिरोई जालोर का जो छेतर है वो अर्बूद परदेश कहलाता था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राज्य खेल है नेक्स्ट कुशन है मद्दे परदेश राज्य के साथ राजस्तान राज्य के कितने जिलों की सीमा रेखा से जुड़ी हुई है यानि कि मद्दे परदेश की जो सीमा है वो राजस्तान की कितने राज्यों के साथ जुड़ी हुई है तो इसका राइट आंसर ह जाएगा वो है दस जिलों के साथ में जुड़ी हुई है पांच नमबर प्रेसने आप यहां पे देख सकते हैं कि राजस्तान की परवत चोटियों को उनकी उंचाई के अनुसार अउरो ही करम में अपने को दर्साना है या बताना है ठीक है तो सबसे उंची चोटी कौन सी दे रखी है यहां पे तो दोस्तों देखो टोड़ गड़ यहां पे जो सबसे उंची चोटी दे रखी है जिसकी उंचाई 933 मिटर है ठीक है तो सबसे पहले यहां पे टोड़ गड़ उसके बाद में देखो खो जिसकी उंचाई होती है वो है 920 मिटर और उसके बाद में बिला अरावली को तीन भागों में बाटा गया है एक उत्री अरावली एक मद्दे अरावली और एक दक्षनी अरावली ठीक है तो मद्दे अरावली है उसकी सबसे उची चोटी है वो कौन सी मानी जाती है तो वो मानी जाती है दोस्तों यह टोडगड ठीक है और आप सभी को पता ह दक्षनी अरावली की जो सबसे उची चोटी है वो कौन सी है तो वो है गुरुशिकर और उत्री अरावली के अगर बात करें तो दोस्तों कौन सी है सिकर जिले में कौन सी है रगुनातगड जिसकी सबसे जो उत्री अरावली है उसकी सबसे उची चोटी रगुनातगड है तो तो इसका एक नमबर का उप्शन सेयूतर आगे देखिए six नमबर प्रसने निमन लिकित में से कौन सा पठार अरावली परवत से सम्द नहीं है तो अरावली परवत से दोस्तो कौन सा इसमें सम्द नहीं है तो यहां पर आप देख सकते हैं बगेल खंड का पठार है ये कहा जाता है तो दोस्तो सब को पता है कि बरखान कहा जाता है अर्द चंद्राकाल रेत के टीलों को आगे देखिए दोस्तो एक नमबर प्रसने इसमें देखो कथन ए और कारण आर दिया गया है दोस्तो ठीक है इसमें देखिए दोस्तो अरावली परवत स्रेनी अरावली प तो इसमें कौन से सही है अपने को कूट बासा में इसका सही उतर बताना है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यह दोनों ही कथन है यहनकि कथन A और कारण R यह दोनों के दोनों है वो सही है और R A की इसमें सही व्याख्या करता है तो दोस्तों आप सभी को पता है कि राज्ये का दो सबसे उचा पतार है जिसको अपन बोरा सोरी उडिया के पतार के नाम से जानते हैं ठीक है B नमबर का उप्षन इसका राइट अंसर हो जाएगा आगे देखिए दस नमबर प्रेसन है राजस्तान में मई जून महिनों में उत्पन होने वाली दूल बरी आंदियों के लिए उत्तरदाई है तो दोस्तों वो है इसमें कुछ इस्तानों पर सहेवनिये दाराओं की उत् इसमें बिलकुर सही है बाकी के दोस्तों इसमें दोनों है वो गलत है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा केवल एक सही है इसमें आगे देखिए 11 नमबर का प्रेसन है कौन सा यूग में सही सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रह ठीक है अलवर जैपूर में दो मट मिटी कोटावा जालावाड में काली मिटी तो यहां पे सही सुमेलित कौन सा नहीं है तो सी नंबर का नहीं है यह इसका राइट आंसर आगे देखिए राजस्तान राज्य में ही पूर्णता बेने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है तो व वह है अलवर जिले में आगे देखिए एक बीगा में कितने वर्ग गज होते हैं तो दोस्तों 1936 वर्ग गज होते तो वो यह दोस्तो 33 फिट कितनी 33 फिट नेक्स्ट है जुन जुन के संस्तापक थे तो दोस्तो कौन थे जुन जुन के संस्तापक वो थे दोस्तो मुहम्मद खां यह जुन जुन के संस्तापक थे 17 नमबर प्रसने दक्ष्णि राजस्तान की जंजातियों में बढालिया का क्या अर्थ है? तो वो है दोस्तो दो पक्सो के मद्दे विवाह सम्मंद में मद्देस्टा करने वाला ये दोस्तो बढालिया का अर्थ है एक नमबर का उप्षन सयुतर नेक्स्ट है कनकती पहनी जाती है तो दोस्तो कनकती है वो किस में पहनी जाती है तो ये कमर में पहनी जाती है कनकती सी नमबर का उप्शन इसका सहीतर गुनिश नमबर प्रसने राष्टिय इस्तर पर किस राज़दानी पोसाग को माननेता मिली है तो वो है दोस्तो जोधपुरी कोट को ठीक है कि Vi यहां पर दोस्तों साकंबरी माता का मदिर है तो इनम पर ऋपिशन सैटर 22 पर समिलित करें देखो एक तरफ है दोस्तों जो नियुंत संपर्दाई हैं ठीक है और दूसरी डूसरी तरफ दूसरी तरफ है दोस्तों इस्तान यानि कि दोस्तों इनकी जो दरगा है वो कहां पर है ठीक है ये बताना है तो देखो सेख हमुमिदीन मिठे महाबली की जो दरगा है वो दोस्तों कहां पर है तो वो गागरोन जालावाड में है ठीक है दूसरा देखो मुलाना जियाउदीन की दरगा है वो कहां पर है तो ये दर्गा कहां पर है तो सब को पता होना चाहिए दोस्तों ये जेपूर में है ठीक है शेक नजमुदीन की दर्गा है वो कहां पर है तो ये दर्गा है दोस्तों फत्यपूर में और शेक बाबा इसहाक की दर्गा कहां पर है तो ये खाटू में है तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा 2-1-4-3 यानि कि A नंबर का जो उप्षन है वो इसका सयूत्तर हो जाएगा 23 नंबर प्रसन है मृतक को समसान ले जाने के लिए परियुक्तबास या लकडी की अर्थी को कहा जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बैकुंठी सी नमबर का उप्शन इसका से उतर नेक्स्ट है रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है दोस्तो बटाटू का कुवा ठीक है बटाटू के कुवा को दोस्तो रेगिस्तान का जल महल कहा जाता है ठीक है और ये बटाडू का कुवा है वो कहाँ पर है तो ये दोस्तों बाड मेर के अंदर ठीक है बाड मेर जिले के जो बायतू पंचाइच समिती है वहाँ पर ये दोस्तों बटाडू कहाँ है ठीक है और वहाँ पर ये संगमरमर का कुवा बना हुआ है जिसको रेगिस्तान का जलमेल केते हैं आगे देखिए 25 नमर प्रेस ने सही सुमेलित नहीं है एक तरफ मंदिर है दूसरी तरफ इस्तान है तो देखो यहां पे आपको जौला माता का मंदिर यह तलवाड़ा गलत दे रखा है दोस्तों जौला माता का मंदिर है यह कहां पर है आप सभी को पता है क पह्तική जोबिनिइर मेंіє है कि यहाँ पर देखों द्वारी काडीस मंदिर कांसर होगा यह सुन्दा मता च्टा पानी वारीस मंदिर ओध्याडपूर में जब राजस्तान कएकिकरन हुआ था तब वहां पर सरकारी कारयाल अलग इस विभाग ऩहां पर दोष्टारी कारयाल से करशी विभाग तो दोस्तों इनका जो संब्ध है वो बेंगू किसाना अंदोलन से था रूपा जी करपा जी दाकड का संब्ध है ठीक है नेक्स्ट निमनलिकित में से कौन सा युग में सही समेलित नहीं है एक तरफ है परजामंडल दूसरी तरफ है संस्तापक ठीक है तो यहाँ पर इसमें हुई थी दोस्तों ठीक है हरी नारायन सर्मा वकुंज भी हरी मोदी के द्वारा इसकी स्तापना की गई थी जैसलमेर के जैसलमेर परजामंडल के संस्तापक मिठालाल व्यास शिरोई परजामंडल के संस्तापक गोकुल भाई बट और करोली परजामंडल के राइट आंसर हो जाएगा बी नमबर का उप्शन गलत दे रखाए गुंतिस नमबर प्रेस ने मेवाड के किस राजकुमारी को अठारा सुदस इस्वी में अमीर खा पिंडारी की सलापर जहर दे कर मार दिया गया तो वो है दोस्तो कृष्णा कृमारी ठीक है कृष्णा कृम राजा थे अमीर खा पिंडारी इन्होंने दोस्तो उद्धैपूर की राजकुमारी थी ये कृष्णा देवी इनको दोस्तो जहर दे कर मरवा दिया था ठीक है तो सी नमबर का उप्शन सही उत्तर नेक्स्ट है मद्यकालीन राजस्तान में जस्ती एक प्रणाली थी तो मद राजस्तान लोग सेवा आयोग के पर्थम अद्धैक्स कोन थे तो राजस्तान लोग सेवा आयोग के पर्थम अद्धैक्स कोन थे तो वो थे दोस्तो एस के गोस क्या नाम था एस के गोस है वो राजस्तान लोग सेवा आयोग यानिके आरपेसी के पर्थम अद्धैक्स थे नेक्स्ट ए ग्राम पंचायत का सचीव कौन होता है तो यहाँ पे दोस्तों सचीव की बात हो रही है तो यह सचीव कौन होता है वो होता है ग्राम सेवक ठीक है डी नमबर का उप्शन इसका सहीधतर तेंटीस नमबर प्रेसन है राजस्तान में पंचायती राजसंस्ताओं का मद्य वरती श्तर है तो वह कौन सा है तो वह है पंचायत समिती नेक्स्ट है, 34 नमबर प्रेस्ट है, राजे का मुख्य सचिव कारे करता है, तो राजे का मुख्य सचिव है, वो देखो, ये बिनेट के सचिव के रूप में कारे करता है, बिल्कुल सही है, मुख्य मंतरी के सलाकार के रूप में कारे करता है, ये भी बिल्कुल सही है, इन चार ए नमबर का उप्शन इसका बिल्कुल सही नेक्स्ट है राजस्तान का वहें राजनेतिक नेता कौन था जो गुनी सो बावन से लेकर मुर्ट्यू प्रियंत तक विदान सबा का सदस्य रहा वो था दोस्ता हरीदेव जोसी ए नमबर का उप्शन इसका राइट आंसर 37 नमबर प्रेशन है भारतिय सविदान के किस अनुछेद के अंतरगत राजेपाल राजस्तान के महादीवक्ता की नियुक्ति करता है तो इसका राइट आंसर जाएगा वो है अनुछेद 165 ए नमबर का उप्शन इसका सयूतर भारतिय सविदान का कौन सा अनुछेद यह उपलब्द करता है कि परतेक राजे के लिए एक राजेपाल होगा तो वो है दोस्तो इसमें अनुछेद 153 सी नमबर का उप्शन इसका सयूतर हो जाएगा नेक्स्ट है 138 नमबर प्रेशन है भारत के उच्टम नैले के नैदीसों के लिए अधिक्तम आयू क्या है भारत के उच्टम नैले के नैदीसों के लिए अधिक्तम आयू क्या है तो वो है दोस्तों यहाँ पे 65 वर्षन बी नमबर का उप्शन सयूतर नेक्स्ट हैं भारतिय सविदान का कौन सा अनुचेद राष्टरपती से समंदित परधान मंत्री के कुछ करतव्यों को निर्दिष्ट करता है तो इसका सयूत्तर हो जाएगा वो है दूस्तों अनुचेद 78 सी नंबर का उप्षन इसका सयूत्तर चालिष नंबर प्रस्ट है माई 1906 में में कोन से परधान मंत्री लोक सबा में अपना बहुमत सावित नहीं कर सके वो है दोस्तों अटल बैरिवाजपी सी नंबर का उप्षन सयूत्तर नेक्स्ट है दूआ किस परकार का मिस्रण है बोतिक परिवर्ता नहीं होता है तो यहां पर देख सकते हैं दोस्तों नए पदार्तों को नए पदार्तों का बनना जे दोस्तों बोतिक परिवर्ता नहीं होता डी नंबर का उप्षन राइट आंसर 43 नंबर प्रस्ट है जेव उत्प्रेरक का उधारण है तो जेव उत्प हराकसिस का रासायनिक सुत्र क्या है एक हराकसिस यानि कि ग्रीन विट्रोईल का रासायनिक सुत्र है वो क्या है तो वो है दोस्तो इसमें F.E.S.O.4 3 ठीक है तो ए नमबर का उप्शन सेविटर गरों में काम आने वाले दर्पन में हम हमारा प्रतिविंब किस प्रकासिक किरिया के कारण देख पते हैं गरों में काम आने वाले दर्पन यानि की काच में हम अपना प्रतिविंब किस प्रकासिक प्रकासिक के कारण देख पते हैं तो इसका right answer हो जाएगा वो है प्रावरतन की करण, A number option से उत्तर, next है, 47 number person है, कौन सा यंत्रे विद्दुद्धारा के चुंबकी प्रभाव के अंतरगत कारे करता है, तो इसका right answer हो जाएगा वो है पंखा, A number option से उत्तर, next है, मानव के निमनलिकित अंगों में से कौन सा एक ह प्रतिरक्सी अनुकिरिया के प्रकाशन में सामिल नहीं है, मानव के निमनलिकित अंगों में से कौन सा एक प्रतिरक्सी अनुकिरिया के प्रकाशन में सामिल नहीं है, तो इसका right answer हो जाएगा, वो है मस्तिक्स, B number option से उत्तर, 49 number person है, अफीम पोस्त पोदे के किस भाग से प दंगत के फलो से, C number option से उत्तर, नेक्स्ट है, बायो मास से उत्तपन जैव गैस में कितने प्रतिसत तक मीथेन गैस पाई जाती है, तो कितने प्रतिसत तक मीथेन गैस पाई जाती है, तो इसका right answer हो जाएगा, वो है पिचितर प्रतिसत तक ए नंस्र का option, राइट answer, नेक् की किरणों से कौन सी विटामिन प्राप्त होती है तो वो विटामिन है वो है दोस्तों इसमें विटामिन डी प्राप्त होती है नेक्स्ट है आगे देखो सरीर में उत्कों का निर्मान किस से होता है तो सरीर में उत्कों का जो निर्मान है वो दोस्तों किस से होता है तो वो हो answer B number option आगे देखिए 15 number प्रेस ने जीन वीनिमे का परियोग सरोपर्थम किस ने किया तो जीन वीनिमे का परियोग सरोपर्थम किस ने किया तो वो है दोस्तों मारगन तथा केंसल A number option सही उतर नेक्स्ट है राइबोसोम किस क्रिया का इस्तल है तो वो है दोस्तो प्रोटीन संसलेशन का C नमबर उप्शन सही उत्तर सत्तावन नमबर प्रेस्ट है मनुष्य में कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जन्म होगा मनुष्य में कौन से क्रोमोसॉम के मिलने से बालक का जन्म होगा तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तों पुरुस का Y वे इस तरीका X C number option सेयुतर नेक्स्ट है रक्त में बिलिरूबीन की मातरा बढ़ने पर रोग हो जाता है तो इसका right answer हो जाएगा वो है पिलिया C number option सेयुतर 59 number प्रेसना इसमें देखो योगेतम की उत्तर जीविता के बारे में सरोपरतम किस ने बताया था तो किस ने बताया था तो दोस्तों हरबट स्पेंसर ने बताया था नेक्स्ट है सुखा सही सुनूता से समंदित है सुखा सही सुनूता से समंदित है तो वो क्या है तो वो है दोस्तो साइटो काइनिन C number option right answer आगे देखिए 61 number प्रेसने वरतमान में राजस्तान विदान सभा के अद्देक्स हैं तो कौन है तो CP जोसी है A number option सही उत्तर नेक्स्ट है 2019 में देश स्वच्टम राजदानी का दर्जा देश की स्वच्टम राजदानी का दर्जा है वो किसे मिला है वो मिला है दोस्तो भोपाल को Next है Amazing India पुस्तक के लेखक कौन है तो इस पुस्तक के लेखक है दोस्तो नंदन नील केनी नंदन नील केणी इस पुस्तक के लेखक हैं अमेजिंग इंडिया के 64 नमर प्रेस ने बिकानेर परजामंडल की स्तापना किस वर्स हुई थी तो इसकी स्तापना है वो दोस्तों 1936 में हुई थी बिकानेर परजामंडल की स्तापना किस के द्वारा की गई थी तो मगगा रामवेद देके द्वारा की गई थी नेक्स्ट है रंग महल का सम्मध किस राजा से है तो इनका जो सम्मध है वो दोस्तों चत्र साल से है ठीक है बी नमबर उप्सन सही उत्त आगे देखे चांसेट नमबर प्रेसन है राजस्तान उनमील कहां इस्तापित है तो कहां पर इस्तापित है तो ये इस्तित है दोस्तों विकानेर में नेक्स्ट है यूरिया किस में संसलेसित होता है यूरिया किस में संसलेसित होता है तो वो यकरत में नेक्स्ट है राजस्तान से भारत की संसद में कुल कितनी सीटे हैं, तो टोटल दोस्तों यहां पे 35 सीटे हैं, C नमबर का उप्सन सही उत्तर, नेक्स्ट है, 69 नमबर प्रेस्ट है, यदि 0.36 अनुपात है, 0.48 अनुपात, 0.48 अनुपात X हो तो X का मान क्या होगा, तो दोस्तों अपन X का मान है, वो कैसे निकालेंगे, तो सीधा सा सिंपल है, इसमें, 0.48 इंटू 0.48 बटे, 0.36 लिख देना, और फिर आपस में मल्टिपलाई कर लेना, ठीक है, तो इसका राइट आंसर आजाएगा, वो है, 0.64, ठीक है, तो इसमें ए नमबर उप्सन सही उत्तर, सतर नमबर प्र तो दोस्तों, यहाँ पर ब्याज की दर है, वो क्या होगी, देखो, साधरन ब्याज, यानि कि, दो वर्ष का साधरन ब्याज है, वो 120 रुपए है, यानि कि, एक वर्ष का कितना हुआ, 60 रुपए, कितना हुआ, 60 रुपए, ठीक है, तो अपने को आर निकालनी है, दोस्तों अब अपन आर कैसे निकालेंगे तो यहां पर चकरवर्ती ब्याज बटे साधरन ब्याज दे रखा है तो यहां पर देखिए दोस्तों दो वर्ष का पुछा है तो 200 पलस आर बटे 200 यहां पर क्या दे रखा है 130 बटे 120 तो दोस्तों अगर अपनी इसको अल करेंगे तो आर अपनी आजाएगी 15 पर 30 ठीक है कितनी आजाएगी 15 पर 30 नेक्स्ट है गेतर नमर प्रेस्ट है दो वर्ष के व्यासों का योग 35 मिटर है तथा इनकी परीदियों का अंतर 22 मिटर है तो छोटे वर्ष की तिर्जा क्या होगी तो छोटे वर्ष की तिर्जा है वो क्या होगी तो यहाँ पर दोस्तों आप देखिए कि व्यासों का योग कितना दे रखा है 35 मिटर और परीदियों का अंतर कितना दे रखा है तो 22 मिटर दे रखा है अब यहाँ पे R1 और R2 माइनस करेंगे दो समीकरन बनेंगे उन समीकरन को अगर अपन हल कर लेंगे तो दोस्तों यहाँ पे छोटे और बड़े वर्थ की तिर्जा है वो आ जाएगी देखो R1 तो आएगी इसमें 7 और R2 वो आएगी दोस्तों इसमें 10.5 यहाँ पे क्या पूचा है छोटे की तो छोटे की क्या आएगी इसमें 7 मिटर तो A नंबर का उप्शन सहीटर आगे देखिए दोस्तों बहतर नंबर प्रेस ने एक तिर्बुजाकार खेत की बुजाएं करमस है 20 मिटर 21 मिटर तथा गुण 30 मिटर लंबी है तो खेत का चितरपल कितना है तो दोस्तों खेत का चितरपल अपने को गयाद करना है पहले तिर्बुज का परिमाप गयाद करेंगे ठीक है इन तिनों को प्लस कर लेंगे 20 प्लस 21 प्लस गुण 30 कितने होते हैं तो टोटल हो जाएंगे दोस्तों 70 यानि कि तिर्बुज का परीमाप कितना है 70 अर्द परीमाप कितना होगा तो 70 बटे 2 कर दो तो कितना हो जाएगा 35 छीक है अब अपने को तिर्बुज के चेतरपल का सुतर लगाना है आप सभी को पता है कि तिर्बुज का चेतरपल का सुतर क्या होता है तो root S फिर S minus A फिर S minus B और फिर S minus C यह root के अंदर आएगा ठीक है, यनकि शुरूआत में 35 ठीक है, फिर 35 में से B गए कितने बचे तो दोस्तों 15 बचे 35 में से 21 गए तो कितने बचे 14 बचे और 35 में से 35 गए तो डाई तो कितने बचे 6 बचे ठीक है यह root के अंदर है इसको अपन multiply करेंगे 35 इंटू 15 इंटू 14 इंटू 6 ठीक है इसको multiply करेंगे तो अपना जाएगा 4400 ठीक है और यह किसका root होता है तो यह 210 का root होता है दोस्तों ठीक है तो इसमें B number का option सेयुतर आगे देखिए किसी वर्थ की तिर्जा में एक सेमी की वर्दी करने पर इसके चितरपल में 22 वर्ग सेमी की वर्दी हो जाती है तो वर्थ की प्रारंबिक तिर्जा कितनी है तो वर्थ की प्रारंबिक तिर्जा यानि कि देखो अपने को वर्थ का चितरपल निकालना पड़ेगा इसमें वर् का चेतरफल अपन क्या निकालेंगे तो यानि कि पाई ब्रेकेट आर प्लस वन का स्क्वाइर ठीक है और फिर यह किसन अपन सोल कर लेंगे तो अपनी आरा जाएगी इसमें तीन सेंटिमिटर तो सी नंबर का उप्शन से विक्तर आगे देखें एक समकॉन तिर्बूज का चे सुटर फल क्या होता है तो एक बटा दो इंटू आधार इंटू उचाई तो यानि कि एक बटा दो इंटू आधार कितना दे रखा है पांच और उचाई अपने को यहाँ पर निकालनी है ठीक है तो क्या हो जाएगा पांच एक बटा दो इंटू पांच ठीक है बराबर कितना हो जाएगा तीस ठीक है अब देखें दोस्तों पांच को इसमें तीस में अपन पांच का भाग देंगे तो कितना जाएगा तो वह जाएगा दोस्तों 6 काट लेंगे इसको और 6 इंटू 2 कितना हो जाएगा 12 तो इसम तथा उंचाई करमे से 8 मिटर 5 मिटर है तो कमरे की लंबाई क्या होगी कमरे की लंबाई अपने को निकालना है तो सबसे पहले कमरे की दिवारों का छेतरपल अपने को निकालना है तो कमरे की दिवारों का छेतरपल कितना हो जाएगा दो इंटू ब्रेकिट में लंबाई इंटू चोड़ाई फिर ब्रेकिट बंद फिर उंचाई बराबर 220 ठीक है तो दो इंटू लंबाई पलस यहां पर उंचाई दे रखिये दोस्तों कितनी आठ फिर यहां पर जो चोड़ाई यहां पर आठ दे रखिये और उचाई कितनी दे रखी है तो 5 दे रखी है ठीक है बराबर 220 अब दोस्तों इसको solve कर लो यानि कि लंबाई पलस 8 बराबर 22 ठीक है तो 22 में से 8 गए तो कितने बच गए 14 मिटर बच गए तो इसका right answer कमरीक लंबाई 14 मिटर होगी next है एक 40 मिटर लंबे तथा 15 मिटर चोड़े बरामडे को आयताकार पत्रों से पक्का करना है यदि परतेक पत्थर का आकार 40 मिटर हो तो पत्रों की संक्या कितनी होगी तो पत्रों की संक्या यहाँ पर ग्याद करनी है तो देखो बरामडे का छितरफल बराबर लंबाई यानि की 4000 सेमी हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर 15 मिट्र चोडे, यहाँ की 15 मिट्र का कितना हो जाएगा, तो 1500 सेमी ठीक है, सेंटिमिटर, अब अपने को यहाँ पर निकालना है कि पत्थरों की संक्या निकालनी है, तो पत्त्रों की संग क्या क्या निकलेंगे कि ब्राउंडे का छेत्रफल बटे पत्तर का छेत्रफल यानि कि यहाँ पे देखो 4000 से मी है तो 4000 इंटू 1500 बटे 40 इंटू 15 ठीक है यह आ जाएगा दोस्तो अब आप इसको सोल कर सकते हैं यह कितनी बार गया यह सो बार गया और यह कितनी बार गया यह भी सो बार गया ठीक है तो 100 इंटू 100 कितना होता है तो दोस्तों 10,000 हो जाएगा और 10,000 पत्थर लगेंगे इसमें सी नमबर का उप्शन सही उत्तर देखो गोई धन चक्रवर्ती ब्याज पर तीन वर्ष में 6,690 रुपए तथा छे वर्ष में 10,000 पें 30 रुपए हो जाता है तो धन गयात कीजिए बाद ब्याज है वो वार्षिक दे है ठीक है ब्याज है वो वार्षिक दे है तो मानना मुले लेसे है यानि कि इसमें दोस्तों मूलदन वन पलस दरबटे सो का क्यूब बराबर कितना दे रहा है 6,690 ठीक है तो इसमें दोस्तों अपने को समीकरन बनाना है दो समीकरन बनेंगे और सीधा सा है इसमें देखो तीन वर्ष में चक्रवर्ती ब्याज है वो 6,690 रुपर है और 6 वर्ष में ये हो जाता है तो आप 3 वर्ष का चक्रवर्ती ब्याज माइनस करके आप निकाल लीजिए ठीक है जब निकालोगे तो उससे मल्टिपलाई आप कर देना तो सीधा सा है आप उप्शन उठाके भी कर सकते हो इसको उप्शन पहला ही उठाके कर सकते हो तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नमबर का उप्शन ठीक है आगे देखिए 78 नमबर प्रेस ने सिताराम ने 7,500 रुपे 6 माँ के लिए 8% वार्षिक दर से जमा कराए जबकि ब्याज तीमाई है 6 माहे के बाद उसे कितना धन मिलेगा तो 6 माहे के बाद उसे कितना धन मिलेगा तो यहाँ पे देखो दर दर कितनी दर की है तो 8 ठीक है तो यहाँ पे तीमाई है तो दोस्तों 8 बटे 4 यानि कि 2 पर 30 इसमें क्या हो जाएगा दर समय दोस्तो एक बटा दो तिमाई है तो चार यानि कि दो वर्स का इसमें समय हो जाएगा अब मिसरदन यहां पर दे रखा है कितना साथ हजार पान सो इंटू ब्याज तो एक सो दो बटे सो ठीक है बराबर अपने इसको सोल कर लेंगे तो सोल करें तो कितना हो जाएगा पिछितर इंटू एक सो दो कितना हो जाएगा तो साथ हजार आठ सो टें इसका राहिटब अंसर जी नमबर ऑप्षन ग्लत पद ग्याद करो तो दोस्तों गलत पद अपने को यहां पे ग्याद करना है इस प्रसंद का उत्र वो आपको कमेंट में बताना है कि क्या हो जाएगा आगे कौन सी संख्या आईगी और गलत कौन सी संख्या है ठीक है असी नमबर प्रसने देखो किसी धन पर एक निश्चित दर से एक निश्चित समय के लिए साधरन ब्याज मूलदन का सोला मटे पच्चिस है यदि दर परतिशत वार्शिक तथा वर्सों के संख्यात्मक मान बराबर हो तो दर ग्याद कीजिए तो दोस्तों दर अपने को यहा दर इंटू समय बटे सो ठीक है दर बराबर समय तो यहां पर निकालना है सीधा सा है ब्याज निकालना है तो यहां पर एकस इंटू आर इंटू आर बटे सो ठीक है यहां पर सोला दे रखा है दोस्तों यहां पर मूलदन ठीक है तो सोला एकस बटे पच्चिस ठीक है तो इ पराबर आठ जाएगा ठीक है ए नमबर उप्शन से उतर आगे देखिए कोई धन सादरन ब्याज की एक विशेश दर पर दो वर्स के लिए उधार दिया गया यदि ब्याज की दर एक अधिक हो तो दो सो चालिस रुपए की अधिक होगी तो वहें धन है वो कितना होगा वहें देखो इसका अगर अपन डबल करते हैं तो कितना हो जाएगा दो सो इसका डबल करते हैं तो दो सो असी इसका तो इसका तीन सो बीस इसका दो सो चालिस हो रहा है दोस्तो ठीक है जैसे एक सो बीस है तो एक सो बीस का डबल करेंगे तो अपना कितना हो जाएगा एक सो चालि के लिए बी की पुंजी का एक बटा तीन भाग है एक बटा तीन समय के लिए सी पुंजी का सेश भाग पूरे समय के लिए आविशित करता है चीयालिस सो रुपए के लाब में से बी का भाग कितना होगा तो बी का भाग हो कितना होगा तो यहां पे देखिए ए बी सी दे रख है ठीक है अनुपातों का योग दोस्तों टोल अगर अगर अपने इनका अनुपात निकाले जैसे एक बटा च्छे इन्टू एक बटा च्छे एक बटा तीन इंटू एक बटा तीन और सी का एक बटा दो ठीक है तो इनका दोस्तो अगर अनुपात निकाले तो इनका अनुपात निकलेगा दोस्तो एक अनुपात चार अनुपात अठारा ठीक है कुल योग हो गया इसमें कितना 23 हो गया और यहां पे कुल लाब कितना दे रखा है तो 46 दे रखा है B का भाग अपने को यहां पे निकालना है B का अनुपात कितना है 4 ठीक है तो 46 इंटू 4 बटे 23 काट लो ते भी दूनी 46 यानि कि 200 इंटू 4 कितने हो गए 800 तो इसका A नंबर का उप्शन से उत्तर 83 नंबर प्रेस ने A, B, C ने मिलकर एक व्यापार प्रारंब किया कुल पुंजी का एक बटा तीन भाग A ने लगाया B ने उतनी ही पुंजी लगाई जितनी A तता C ने मिलकर लगाई वर्स के अंत में उसके लाब का अनुपाद क्या होगा तो उसके लाब का अनुपाद क्या होगा तो दोस्तों दो अनुपाद तीन अनुपाद एक होगा ठीक है यह क्यूशन है यह बढ़ा है तो आप इसको कर लेना ठीक है मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ उसका दो अनपात तीन नपात एक ठीक है बी नमबर का उप्शन से वित्तर और यह जो लाबानी प्रसनावली है यह हमारे टीचर के द्वारा है वो आपको समझा दी जाएगी अलग से देखो ए, बी, सी मिलकर एक व्यापार करते हैं तो ए पूरे वर्ष के लिए बीस हजार रुपा लगाता है बी पहले तीस हजार रुपा लगाता है परन्तु चार महाबाद दस हजार रुपा और लगाता है उसी पहले चारिस हजार रुपा लगाता है फरन्तु नौह महाबाद दस हजार रुपा निकाल लेता है तो वर्ष के उन्त में चैसीाजार 1753 84,775 रुपए में से B का भाग है वो कितना होगा तो दोस्तों सबसे पहले अब मैं आपको बताओ इसमें कि एक की पूंजी है वो 20,000 है ठीक है और ये पूरे वर्स के लिए 20,000 रुपए लगाता है तो आपको क्या करना है आगे देखिए B पहले 30,000 रुपए लगाता है परन्तु चार माह बाद 10,000 रुपए निकाल लेता है तो यहां पे देखिए दोस्तों C C दोस्तों 40,000 रुपए लगाता है 9 माह के लिए तो 40 इंटू 9 कर दीजिएगा फिर बच गए कितने बच गए दोस्तों 3 महीने तो 30 इंटू 3 हो जाएंगे यानि कि 30,000 इंटू 3 तो यह तो C की पुझी होगी B की पुझी का क्या करेंगे तो 30,000 रुपए लगाता है 4 महीने के लिए तो 30 इंटू 4 फिर 10,000 रुपए निकाल लेता है तो फिर 20 इंटू 8 हो जाएगा ऐसे होगा दोस्तों यह और जो यहाँ पे 20,000 दे रखे हैं जो एनने लगाये थे पूरे वर्ष के लिए तो 20,000 इंटू 12 करेंगे तो 2,40,000 आ जाएगे पिर इनको काटके इनका अनुपात निकाल लेंगे और अनुपातों का योग कर लेंगे अनुपातों का योग आएगा दोस्तों इसमें कितना 113 ठीक है कुल आप यहाँ पे दे रखा है 84,750 अनुपात इनका निकल क्या जाएगा 24,000 अनुपात 44,000 अनुपात 45 ठीक है अब आपको B का निकालना है तो 84,750 बटे 113 इंटू 44 ये करोगे तो 33,000 अजाएगा B का वाग आगे चलते हैं मोहित के खर्च और बचत का अनुपात 26,000 अनुपात 3 है यदि उसकी मासिकाई साट गजार दोस्तों पचास रुपा हो तो उसकी मासिक बचत कितनी है तो उसकी मासिद बचत है वो कितनी है तो अनुपातों का योग कितना हो गया तो 26 पलस 30 कितना 26 पलस 3 कितना हो गया गुंड 30 मासिक आय कितनी देर किये तो 7250 मासिक बचत निकान नहीं है तो सीधा सा सिंपल है 7250 बटे गुंड 30 इंटू 3 काट लो, काट ओगे तो 750 आ जाएगा तो इसमें C number option आगे देखो एक संक्या का 40 परतिसत दूरसरी संक्या के 3 बटे 5 बराबर है पहली संक्या का दूसरी संक्या के अनुपात क्या है तो पहली संक्या का दूसरी संक्या के अनुपात क्या है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कितना तो X into 40 बटे 100 बराबर Y into 3 बटे 5 बराबर क्या हो जाएगा तो X बटे Y यानिकी बराबर 3 बटे 2 यानिकी इसका रहाइट आंसर क्या हो जाएगा 3 अनुपाद 2 87 नबर प्रेस्टन है एक 20 लिटर मिस्तरण में दूद और पानी का अनुपाद है वो 3 अनुपाद 4 है यानिकी दोस्तों 5 ती 15 और एक यानिकी 15 लिटर तो दूद है और 5 लिटर है वो इसमें पानी है इस मिस्तरण में कितना दूद और मिलाए जाए कि नए मिस्तरण में दूद और पानी का अनुपाद 4 अनुपाद 1 हो जाए ठीक है तो दोस्तों सीधा सा है यहां पे 20 कर दो यानि कि 5 लिटर और मिला दो तो ये एक हो जाएगा इसका अनुपात और इसका क्यादा जाएगा चार हो जाएगा तो 5 लिटर और मिला दो इसमें तो A नमबर उप्सन सही उत्तर 88 नमबर प्रसने A अनुपात B बराबर 5 अनुपात 7 हो तो 3 A पलस 5 B 5 A माइनस 2 B का मान गयाद कीजिए तो दोस्तों अब इसका मान गयाद करना है तो मान के से गयाद करेंगे तो यहां पे दे रखा है देखो 3 A पलस 5 B अपन 5 A माइनस 2 B ठीक है यह रख लेंगे और फिर इसको स्वाल करेंगे तो इसका राइट अनसर आजाएगा वो है 50 B 11 ठीक है यह आप इसको स्वाल कर लेना D नमबर उप्शन से उत्तर 89 नमबर प्रसन है एक ठेली में 1 रुपए 50 पैसे और 25 पैसे किसी के अनुपात दे रखा है यहां पे 5 अनुपात 9 अनुपात 25 के अनुपात में है तो इस ठेली में कुल धन यहां पे 2008 रुपए है तो एक रुपए कि सिको की संक्या ग्याद करनी है तो यहां पे सबसे पहले आप एक रुपए लिखो, फिर यहां पे 50 पैसे लिखो, फिर यहां पे 25 पैसे लिखो, ठीक है, अनुपात लिख दो इनके साथ में ही, तो 5 अनुपात, फिर 9 अनुपात, फिर यहां पे 25 अनुपात, अब 25 पैसे के 25 शिक्के हों, तो कितने के अंदर कितने होते हैं तो चार रुप सिक्के होते हैं तो यहां पे छे पॉइंटे पत्चीस रुपाई इसके हो जाएंगे इसके दोस्तों कितने हो जाएंगे पचास पैसे के नो सिक्के हैं तो दोस्तों साड़ी चार रुपाई हो तर एक एक रुपए के पाँच सिक़्े हैं तो कितने जाएंगे पाँच रुपए ठीक है अब इसको आप क्या करोगे इनको आप अनुपातों का योग कर लो और आपके पास में कुल धन दिया गया है एक रुपए का अनुपात दे रखा है यहां पर पांच तो सिदा सा इसमें अनुपातों का योग कर लिया ठीक है इसमें कुल धन्दे ही रखा है और तो पांच बटे अनुपातों का योग इंटू एक जाराट कर लोगे तो इसका राइट आंसर निकल किया जाएगा वो है दोस्तों 320 तो इसमें एनमबर उप्शन सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें एक मेज को 1200 रुप की अपेकशा 1180 रुप में बेचने पर 5% की अधिक हानी होती तो दोस्तों मेज का जो करम अधि क्या होगा तो यहाँ पर देखें दूस्तों हानी है वो 1200-1175 में 1175 है 128 नहीं 1175 है दोस्तो यह ठीक है तब इसका राइट अंसर हैगा तो 1200-1175 करें तो कितना बच गया तो वो बच गया दोस्तो 75 ठीक है अब देखो 5 परतिसत बराबर कितना 75 तो 100 परतिसत बराबर कितना हो जागा 55 बच पांच इंटू 100 यानि कि करमुले कितना हो गया 1500 तो इसमें D नमबर उप्शन सही उत्तर एकराणवा नमबर प्रसन है 12 परसन्ट की छूट देने पर एक विक्रेता को 10 परतिसत का लाब होता है बिना छूट के उसे कितने परतिसत लाब होगा तो बिना छूट के उसे कितने परतिसत का लाब होगा तो देखिए हैं आपे देखो माना की करमुले है 100 रुपए 10 परतिसत लाब पर विक्रमुले कितने का हो गया 110 का हो गया अब अन्तिम मुले ग्याद करना है अपने को 110 इंटू 100 बटे 88 12 परसंट की छूट दिये उसने तो इसको काटेंगे तो अपना कितना जाएगा 125 ठीक है यानि कि बिना छूट के लाब है वो 25 परतिसत का होगा तो इसमें C नंबर उप्शन सही उत्तर देखों किसी गड़ी के अंतिम मुले पर 10 परतिसत की छूट देने के बाद का मुले 1080 रुपए है यदि छूट नहीं दी जाती हो तो 20 परतिसत होता है यानि कि एक गड़ी का अंकित मुले 10 परसंट की छूट देने के बाद कितना 1080 यानि कि वो कितने की थी 1200 रुपे की कोई चीज दी ठीक है तो उस पे 10% की छूट दी गई तो यानि की 1200 रुपे कम कर दिये तो कितने हो गई 1080 बच गए यदि छूट नहीं दी जाती हो तो 20% होता तो करम उले बताओ तो करम उले है वो दोस्तों अपने को यहाँ पे बताना है बहुत ही अच्छा क्यूशन है तो सीधा सा सिंपल है दोस्तों यहाँ पे देखो 1200 ठीक है अगर वो दोस्तों 20% की छूट देड़े शोड़ी कोई छूट नहीं देने पर 20% का लाब तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 1200 रुपए सी नमबर उप्शन से उत्तर देखो संत्रे 10 रुपए के 5 की दर से खरीद कर 15 रुपए के 6 संत्रे बेचे जाते हैं तो लाब की परतिशत क्यात करना है तो लाब का परतिशत सीधा सा है यहाँ पे देखो लाब कितना दे रखा है तो 15 रुपए 6 यह देखो यहाँ पे ठीक है और विक्रम ले माइनस 10 बटे 5 बराबर कितना हो गया तो यह हो गया दोस्तों 15 बटे 30 15 बटे 30 अब इसको काटेंगे तो कितना बज़ गया है एक बटा दो तो लाब निकालना है यानिके एक बटा दो इंटू 100 बटे 10 बटे 5 तो इसका 25 परतिसत का लाब आ जाएगा इसमें डी नंबर का उप्शन से उत्तर नेक्स्ट है एक वस्तो को 450 रुपए में बेचने पर 25 परतिसत की हानी होती है 25 परतिसत की हानी होती है तो दशे की वस्तो कोई थी 25 परतिसत का लाब हो तो यहां पे 600 रुपए के अपनी वस्तू है 600 का 35 पर तीसद कितना होता है 1500 रुपए तो 600 पर तीसद कितने होते हैं 750 बी नंबर उप्सन से उतर देखो किसी सहर की जनसंक्या में 4 पर तीसद वार्शिक दर्से वर्दी होती है तो सहर की वर्दमान जनसंक्या 15,000 हो तो दो वर्ष बाद जनसंक्या कितनी हो जाएगी तो दो वर्ष बाद में जनसंक्या है वो कितनी हो जाएगी सीदा सा सिंपल है आप इसमें क्या करोगे तो इसमें सीदा सा एक ही करना है आपको कि 15,000 इंटू 104 बटे 100 इन्टू एक्सो चार बटे सो तो इसको काटो गया आप तो इसको 16,224 का राइट आंसरा जाएगा चानवा नमबर प्रेशन है एक करमचारी के वेतन में 4 परतिसत की कमी कर दी गई कुछ माह बाद उसके वेतन में 50 परतिसत की वर्दी की गई इससे उसे कितने परतिसत की हानी हुई तो दोस्तो देखिए यान की वेतन है वो कितना है 100 रुपए ठीक है वेतन कितना है 100 रुपए तो करमचारी का वेतन अपने को यहां पर निकाले तो 100 माइनस 40 परतिसत की कमी कर दी यानि कि 100 माइनस 40 कितना हो गया तो दोस्तो 60 हो गया इंटू फिर 50 परतिसत की क्या कर कि वर्दी कर दी यहानि कि जैसे कि मैं आपको इसमें correct बता देता हूं कि एक रब्चारीती का वेतन है वह 100 रुपए है। 40 Pva 실ाट की कमी कर दी यानि कि अनि कि अब उसके पास कितने बचे 60 रुपळ उसकी तनका है। कुछ माहें बाद उसके वेतन में 50 Pva light की वर्दी तो पहले 100 रुपय थी, अब कितने मिल रहे हैं, अब 90 मिल रहे हैं, तो गाटा कितने का हुआ, 10% का, ए नमबर का उप्शन सहुतर, नेक्स्ट हैं, देखो, पिछे 30 मिल रहे हैं, एक पॉइंट, पिछे 30 मिल रहे हैं, तो यहां पर देखो, एक पॉइंट है, 5 लिटर, बराबर कितना हो गया, 1750 मिल रहे हैं, तो पिछे 30, बटा, 1750, यह पिछे 30, इंटू 100, ठीक है, इसको काटो गया आप, तो 4 सही 2 बटे 7 अजाएगा, यह इसका राइट अंसर, बी नमबर का उप्शन, आगे देखें, एक सो बराणवे का, 12.5 पर तीसत, बराबर X का 50 पर तीसत हो, तो X का मान गयात करो, तो X का मान अपने को यहां पर गयात करना है, तो क्या हो जाएगा, तो एक सो बराणवे, इंटू 12.5 बटे 100, बराबर X इंटू 50 बटे 100, तो X बराबर कितना जाएगा, 48, तो इसमें D नमबर उप्शन सही उत्तर, 99 नमबर प्रेस्टने, किसी भिन के अंस में 350 परतिसत वर्दी करने, तथा इस भिन के हर में 300 परतिसत की वर्दी करने पर नई भिन हो, तो मूल भिन 9 बटे 22 क्या होगी, तो इसका राइट आंसर हो वो है दोस्तो, इसमें 4 बटे 11, ठीक है, यह होगी दोस्तो, तो इसमें D नमबर उप्शन सही उत्तर, आगे देखिए, 50 तक सभी सम प्राकरत संक्याओं का उस्त कितना है, तो कितना हो जाएगा, तो 25 इंटू 26 बटे 25, ठीक है, 25 से 25 का ठीक है, 26 इसका राइट आंसर हो जा में समिलित हो गया, इससे समुहे का ओसत भार 2.5 की गरा की वर्दी हो गई, समुहे में जाने वाले लड़के का भार कितना था, ठीक है, तो यहां पे देखो नए लड़के का भार कितना है, 56 किलो, ओसत भार में वर्दी कितनी की हुई, तो 2.5 किलो की वर्दी हुई, कुल वजन है वो कितना हो जाएगा तो आठ इंटो दो पोलीट पांच है तो आगे देखो पराने लड़के का बाहर है वो कितना है तो वो है दोस्तों चप्पन और यहां पर आठ इंट после अगरने कितने किलो का है तो वो 20 किलो का है तो 56 माइनस 20 कितना हो गया तो दोस्तों 37 किलो का वो लड़का था ठीक है समोज से जाने वार लड़के का बाहर कितना था 37 किलो का तो इसका राइट आंसर दी नमबर उप्षन एक दो नमबर प्रेस्ण है किसी परिक्ष्या में चातर तता चात्राओं को उसत प्रापतांक करमस है इगेतर और ते रखा है तो चात्रों का उसत प्रापतांक दे रखा है दोस्तों 71 और चात्राओं का उसत प्रापतांक 73 दे रखा है कुल अंक यहां पर 71 एकस इंटू प्लस तेहतर वाई ठीक है तो समझत विद्यारतियों को उसत प्रापतांक यहां पर 71.8 हो जाएगा ठीक है तो इसको अ एक क्रिकेट खिलाडी एक है क्रिकेट टीम के खिलाडी की आयू 18 वर्स तथा 20 वर्स है उनके इस्तान पर दो नए खिलाडी लेने से क्रिकेट टीम के उस्तायू दो माहा की वर्दी हो जाती है दो नए खिलाडी के उस्तायू कितनी है तो सीधा सा है यहां पर क्रिकेट टीम में खिलाडी की संक्या कितनी होती है 11 तो यहां पर दो माहा की वर्दी होई है सभी खिलाडी में तो 11 एंटू 2 यानि की 22 माहा की क्या हो गई वर्दी हो गई दो पुराने खिलाडी का उस्ता कित तो दो इंटू गुनिस पलस बारा माहें बटे दो यनकी सोले ठीक है तो यहाँ पे गुनिस वर्स ग्यारा माहें इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे देखो सब्द दे रखा है नोवेल में कितने ऐसे अकसर युगम हैं जिनके बीच उतने ही अकसर हैं जितने की अंग्रेजी वनमाला में उनके बीच होते हैं ठीक है तो यहाँ पे देखो कितने ऐसे हैं तीन कितने हैं तीन हैं ऐसे तो यहाँ पे देखो एल एम एन ओ एक तो यह रहा ठीक है और देखो इसमें ओ एन यान कि एन ओ ठीक है तो एक यह भी इसमें हो गया कितने दो आगे देखो दोस्तों यहाँ पे दो तो अपन को दिख गए एक देखो इसमें एन ओ पी ठीक है तो क्यों आर एस तो इसमें दोस्तों तीन यूगम है ठीक है आप देख लेना इसमें सी नमबर का उप्शन सहुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है इसमें देखो कुल कितने वर्ग हैं तो इसमें देखो तीन और तीन चैर तीन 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 नो नो तो सीधे हो ग यदि पीले को लाल और लाल को नीला और नीला को सफेद का जाए तो खूल का रंग है वो दोस्तो नीला होगा दी नमबर उप्शन सरुटर नेस्ट है निमन में वी संगत चुनिये तो वी संगत चुनना है गाजर बिंडी करेला लोکी तो यहाँ पे जो गाजर है वो दोस्तो जमीन के अंदर उगती है बाकी सबी की सबी बाहर है नेक्स्ट है निम्न में से विसंगत चुनिए नाक कान आख चस्मा नाक कान आख चस्मा तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा चस्मा आगे देखिए A, C, F, H फिर यहाँ पे बताना है फिर उसके बाद में M आएगा तो यहाँ पे देखो B, A का गया पा रहा है फिर D, E, दो का गया पा गया फिर आगे G, फिर एक का आगया अब दो का आएगा G, H, I, H, I तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तो B नमबर का उप्शन, G, H, फिर आई, J, K, के आएगा दोस्तो इसमें ठीक है तो इसमें C नमबर उप्शन सही उता है नेक्स्ट है दिगरी स्रंकला को पूरा करोती है यहाँ पे एक दो तीन, सुरी एक दो चार तीन नो, चार, सॉला, ठीक है तो यहाँ पे देखिए दोस्तो दो, फिर तीन, फिर चार, फिर यहाँ पे पाँच आएगा यह नमबर का उप्शन है वो इसका सही उताद, नेक्स्ट है परवीन उत्तर दिशा में 10 किलो मेटर चलता है बाएं मुड़ जाता है उत्तर दिशा में दोस्तो, 10 किलो मेटर चलता है फिर वो क्या करता है कि बाएं मुड़ जाता है कि थे मुड़ जाता है अब देखो और 4 किलो मेटर चलता है उसके बाद बाइम उड़ जाता है और चार किलो मेटर चलता है तो ये चार किलो मेटर और चल गया अब बताव है प्रारंबिक बिंदू से कितना दूर है तो दोस्तों प्रारंबिक बिंदू से टोटल कितना दूर है तो सीधा सा है दस तो एक हो गया और पांच एक हो गया तो पंदरा कि option इसका right answer हो जाएगा आगे देखिए दोस्तों 113 नमबर का प्रिक्षा इस्तल पर अफरा तप्री का माहुल देखकर ऐसा लगा कि यहां मेला लगा हुआ है यह कथन है अब निसकर्ष में बताना है कि कौन सा इसमें सही है ठीक है देखो यहां पर फर्स्ट और सेकंड दोनों नहीं थे यानि कि परिक्षा से नकल हो रही है परिक्षा रद हो चुकी है तो नहीं है तो इसका right answer डी नमबर का option सही उत्तर 114 नमबर का प्रिशन है निमनलिकित में से कौन सा system unit का है तो system unit का बाग है वो कुन सा है तो यहां पर cpu है वो system unit का बाग है नेक्स्ट है सबी deleted file में जाती है तो किस में जाती है तो ये दोस्तो recycle भी इन में जाती है नेक्स्ट है जब कोई computer बंद होता है तो RAM में क्या होगा तो RAM में क्या होगा तो दोस्तो कुछ भी नहीं होगा RAM में आगे देखिए सत्रा नमबर प्रेसने CPU के लिए समाने गणीत परफॉर्म करता है तो दोस्तो ALU ए नमबर का उप्शन सेयुतर नेक्स्ट है पलस करेक्टर की ASCII code क्या है पलस करेक्टर की ASCII code है वो क्या है तो वो है दोस्तो 00101011 ठीक है नेक्स्ट है एंटिवाइरस है तो एंटिवाइरस क्या है तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा वो हैं एंटि वाइरस ये computer को scan करता है तो इसका right answer D number का हो जाएगा इन में से कोई नहीं देखो swipe space इस्तित होती है तो swip space इस्तित होती है तो यह किसमें होती है यह होती है दोस्तो अलग disk विबाजन में next है निमन में से कौन सा printer graphics को printer नहीं कर सकता है तो वो है दोस्तो इसमें कौन सा तो वो है dot matrix printer D number option सहीधतर 22 number प्रेशन है character का ऐसा नामित set होता है जिसके विशेशताएं भी वहीं होती है तो इसका right answer वो है type style D number option सहीधतर 123 number प्रेशन है इसमें देखिए view यह दिखाता है कि margin header और footer के साथ चपे हुए page पर content कैसे दिखेगा तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो page layout B number option सहीधतर नेक्स्ट है निमन में से कौन page margin का एक परकार नहीं है तो page margin का कौन सा एक परकार नहीं है वो है center B number option सहीधतर 25 number प्रेशन है इसमें देखो Excel workbook में एक work sheet से दूसरे में move करने के लिए किलिक कीजिए तो इसका सहीधतर हो जाएगा वो है sheet tab next है cut या copied text और graphics नामक area में store किये जाते हैं तो क्या किये जाते हैं तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो clipboard C number option सहीधतर आगे देखो 27 number option है निम्न में से कौन सा पद केवल network का connection है जिसे साथ जोड़ा जा सकता है तो इसका right answer हो जाएगा वो है internet next है बोतिक सताय पर कारे करने वाले device को कहते हैं तो क्या कहते हैं तो वो कहते हैं दोस्तो repeater क्या कहते हैं repeater बाव समास कौन सा है तो इसमें दोस्तो भरपेट में अवीवी बाव समास है next है अतियंत सब्द में अतियंत सब्द का परियुक्त उपसर्ग है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तो अतियी प्लस है अंत हो जाएगा इसमें तो अत्य उपसर गो जाएगा नेक्सट है निमनलिकित में से एक परते से बनने वाला सही सब्द नहीं है तो वो कौन सा है तो वो है दोस्तो इसमें अलंकारिक ठीक है ए नमबर का उप्शन सही उत्तर नेक्सट है निमनमे से अम्रित सब्द का प्रियावाची नहीं है तो अम्रित सब्द का प्रियावाची दोस्तों कौन सा नहीं है विभू, डी नमबर का उप्शन से उतर साकार का विप्रितार तक सब्द है साकार का विप्रितार तक जो सब्द है वो कौन सा है तो इसका right answer क्या हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें सिदा सा simple सा है निराकार next है एक तो है कृति और एक है कृति सब द्यूगम का सई अर्थ क्या हो जाएगा इसका तो वो हो जाएगा दोस्तो रचना और निपून next है निमन में से ऐसुद वरतनी कौन सी है तो असुद वरतनी है दोस्तो इसमें केलास नेक्स्ट है देखो यह चितरे बड़ा सुंदर है वाक्य में असुदी है तो यह यहां पर असुदी है वो है दोस्तो विशेशन समंदी नेक्स्ट है नेमनलिकित मौहावरों में से किस मौहावरे के सामने लिकित अर्थ सही नहीं हैं तो वह दोस्तो उदेडना सरल काम सिर्द भर उप्सन से उत्तर हो जाएगा नेक्ष्ट है 149 नमबर प्रसने अपराद किसी का दंड किसी को के निकर्टम अर्थमी प्रियुक्त लोक होगती है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वह है दोस्तों इसमें नयाईक कौन सा नयाईक आगे देखिए यहाँ पर 141 से 143 तक आपको पेसेज से समन्धित इनका answer देना है ठीक है तो इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखना है जिए इन Nice the इसमें क्या हो जाएगा एरर है ठीक है तो यह नमबर का उप्शन सही उत्तर तो देखो आइदर परमीत और जोती हैव डन दे क्राइम तो यहां पे क्या हो जाएगा राइट आंसर वो हो जाएगा दोस्तों हैव डन दे क्राइम यह गलत हो जाएगा इसमें सी नमबर उप्शन सही उत्तर ठीक है यहां पे देखो एड़ोकेट का सिनोनेम बताना है तो एड़ोकेट का जो सिनोनेम यानि कि समानार्थक सब्द है वो कौन सा हो जाएगा वो है दोस्तों प्रिडिक्ट यानि कि डी नमब सब्द हो जाएगा दोस्तों वो है हार्मोनी ठीक है डी नंबर उप्शन सही उतर अब दोस्तों अपने को यहां पे एक्सप्रेस मिनिंग बतानी है इडम और प्रेज दे रखके हैं यानि कि मुआवरे और लोगों को तीछे समंदी दो क्यों सनाएंगे तो देखो to have something up once sleeves तो इसका right answer हो जाएगा वो है having a secret plan next देखो to end in smoke तो इसका right answer हो जाएगा वो है to come to nothing c number का option इसका right answer तो इसका दोस्तो c number option इसका right answer हो जाएगा तो यह हो गया दोस्तों आज का अपना model paper है वो समापत हो चुका है तो दोस्तों यह आज अपना model paper है वो बहुत समापत हो चुका है और आध्यार से केटीब के YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन को दबाए वीडियो को लाइक और अपनी दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जय हिन जय भर्ण करें